हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज इस वीडियो के माध्यम से हम बात करने वाले हैं कि आपने कोई सी भी किट ली, यानी कि मार्केट में कई किट्स अवेलेबल होती है जो कि प्रेगनेंसी को अबॉर्ट यानी कि टर्मिनेट करती हैं या प्रेगनेंसी को रिमूव करने के लिए यूज़ की जाती है। ओके, जैसे कि unwanted kit, Mifegest kit, safety kit, M two kit, Khushi kit और भी कई MTP kit, कई किट्स मार्केट में अवेलेबल है जो कि हमारी प्रेगनेंसी को रिमूव करती हैं। क्योंकि कई लोग ऐसे होते हैं जो प्रेगनेंसी प्लान नहीं करना चाहते और प्रेगनेंसी हो जाती है तो फिर उसको वो रिमूव करते हैं यानी कि प्रेगनेंसी हटाते हैं। तो मार्केट में कई किट्स अवेलेबल होती हैं, सभी ब्रांड नेम से मिलती है जो कि अलग-अलग होता है, पर सभी का कंपोजिशन एक ही होता है। सभी किट्स में पांच टैबलेट अवेलेबल होती हैं। पहली वाली टैबलेट यानी कि सबसे बड़ी टैबलेट मिफेप्रिस्टोन की आपकी एक टैबलेट होती है और चार टैबलेट आपकी मिसोप्रोस्टल की होती है। बस कंपनी या ब्रांड नेम अलग-अलग होता है, उनके अंदर जो दवाई होती है वो सेम ही होती है। ओके, तो इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कि अगर आपने कोई सी भी किट खाई है, मुझे कई लोगों के कमेंट्स आते हैं कि मैम आपका नंबर दे दीजिए, मैम हमें आपसे बात करना है। सबसे पहले मैं इस बात का जवाब देना चाहूँगी आपको कि अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं या आप मुझसे किसी भी चीज़ को क्लियर करना चाहते हैं तो स्क्रीन पे ये नंबर शो हो रहा है, आप इस नंबर पे फ़ोन पे या गूगल पे के द्वारा मेरी फ़ीस जमा कर दीजिए। उसके बाद में आप इस नंबर पर कॉल करिए, मेरी टीम के लोग आपसे बात करेंगे और फिर आप उनसे बात कर लीजिए, उसके बाद में वो मुझसे आपकी बात करवा देंगे। ओके, क्योंकि मैं भी काफ़ी बिजी रहती हूँ इसलिए हर किसी को मेरा नंबर देना पॉसिबल नहीं है। ओके, अब हम बात करते हैं अपनी जिस मेन बात को हम बताने जा रहे हैं कि अगर आपने कोई सी भी किट ली और अगर आपको ब्लीडिंग थोड़ी सी हुई है तो ऐसे कंडीशन में आप क्या करेंगे। देखिए, ब्लीडिंग आपने पूरी किट फिनिश कर ली और अगर आपको ब्लीडिंग नहीं हो रही तो उसके कई कारण होते हैं। अगर आपको ये जानना है कि ब्लीडिंग ना होने के क्या कारण होते हैं तो इस पर मेरे डेडिकेटेड वीडियो है ऑलरेडी, आप उसको जाकर के देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। फिर भी मैं थोड़ा सा डिफाइन कर देती हूँ आपको कि आपने किट ली, कोई भी किट ली प्रेगनेंसी को रिमूव करने के लिए या प्रेगनेंसी को टर्मिनेट करने के लिए और आपको ब्लीडिंग नहीं हो रही है तो उसके क्या कारण होते हैं। सबसे पहला कारण आपका होता है कि आपने काफ़ी जल्दी किट को ले लिया है, यानी कि आपकी प्रेगनेंसी वन मंथ की भी नहीं हुई है और आपने किट खा ली। दूसरी बात होती है कि कई बार आप काफ़ी लेट टैबलेट यूज़ करते हैं, यानी कि टू मंथ से ऊपर की प्रेगनेंसी हो जाती है तब आप टैबलेट का यूज़ करते हैं। सबसे दो मेन कारण हो गए।
तीसरा सबसे मेन कारण हमारा होता है कि आपने जो डोज लिया है, जिस तरीके से आपने टैबलेट खाई है, उस तरीके से हो सकता है कि टैबलेट में, टैबलेट ने आप पर काम नहीं किया है, या जो टैबलेट आपने ली वो आपको सूट नहीं हुई है, तो उसके कारण भी आपकी ब्लीडिंग नहीं होती है, ठीक है। ये तो कुछ कारण हो गए हैं। या फिर आपको हो सकता है खून की कमी हो जिसके कारण आपको ब्लीडिंग स्टार्ट नहीं हो रही है, ठीक है। अब हम ये जानते हैं कि अगर आपको ब्लीडिंग हुई है और थोड़ी-थोड़ी करके हो रही है, अगर आपको ब्लीडिंग नहीं हुई है तब ऐसे कंडीशन में आपको क्या करना है, तो आपको कम से कम किट फिनिश यानी कि पूरी किट ख़त्म होने के बाद 10 दिन तक आपको वेट करना है। कई बार किट ख़त्म होने के 5 दिन के बाद में भी पीरियड्स शुरू हो जाते हैं, ओके। तो आपको कम से कम 10 दिन का वेट करना है। कई पेशेंट या कई लोग ऐसा करते हैं कि एक किट से उनका पीरियड नहीं आया तो वो दूसरी किट तुरंत से खा लेते हैं, तो ऐसा आपको नहीं करना है। दूसरी बात कि आपने किट खाई, आपकी ब्लीडिंग तो शुरू हो गई, पर 1 घंटा हुई, 2 घंटे हुई, 2 दिन हुई, 4 दिन हुई और फिर स्टॉप हो गई, ठीक है। तो कई बार अगर आपकी प्रेगनेंसी कम टाइम की है तो वो जल्दी से प्रेगनेंसी रिमूव भी हो जाती है। अगर आपको 5-6 डे ब्लीडिंग हुई है तो वो रिमूव हो जाती है। पर अगर आपकी प्रेगनेंसी 40 दिन की है, 50 दिन की है या 60 दिन की है, तो इतने दिन की प्रेगनेंसी में 7-8 दिन ब्लीडिंग होना एक नॉर्मल होता है। कम से कम 8-10 दिन तो ब्लीडिंग होती ही है 40, 50 और 60 दिन की प्रेगनेंसी में, ओके। अब हमारा मेन टॉपिक आता है कि आपने किट खाई, किट खाने के बाद में अगर आपको ब्लीडिंग थोड़ी सी हुई, फिर रुक गई, फिर हुई, फिर रुक गई, तो ऐसी कंडीशन में आपको क्या करना है? क्योंकि कई पेशेंट के कमेंट्स मुझे आते हैं या मेरे व्यूअर्स के कमेंट्स आते हैं कि मैम हमें ब्लीडिंग स्टार्ट हुई, फिर रुक गई, फिर हुई, फिर रुक गई, तो हम क्या करें, हमें कुछ सजेशन दीजिए। तो देखिए, इसका सजेशन के लिए आपको, आपने जिस भी डॉक्टर को दिखाया है, डॉक्टर को दिखा करके मेडिसिन ली है, या तो आपको उनसे जा कर के बात करनी चाहिए कि हमारे साथ में ऐसी प्रॉब्लम हो रही है, या फिर अगर आप डॉक्टर के पास नहीं जाना चाहते या किसी भी कारण से नहीं जा सकते तो आप मुझसे भी ऑनलाइन अपॉइंटमेंट बुक करके ट्रीटमेंट ले सकते हैं। देखिए, ऐसी कंडीशन में आपको क्या करना है, जैसे आपने किट खाई, किट खत्म होने के बाद में, या किट जैसे कि हम जो डोज बताते हैं, जैसे आपको फर्स्ट डे लेना है एक टेबलेट, सेकेंड डे टेबलेट लेना है एंड थर्ड डे टेबलेट लेना है, ओके। 3 दिन की ये प्रोसेस होती है टैबलेट की। जैसे हम पहले दिन की टैबलेट खाएंगे तो हमें ब्लीडिंग स्टार्ट नहीं होती है, दूसरे दिन की टैबलेट हम लेंगे तो हमें 4 से 5 घंटे के अंदर अंदर ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है। देखिए, किट्स पे मेरे कई वीडियो है ऑलरेडी, अगर आप कंटिन्यू मेरे वीडियो को वॉच करते हैं तो आप खुद समझ गए होंगे या आपको पता ही होगा कि मैं किस टाइप से किट को लेने की सलाह देती हूँ। और अगर आप उस टाइप से या उस प्रोसेस से टैबलेट खाते हैं तो आपका केस बिगड़ने का चांस कभी नहीं होता या 99% केस आपका सुधरता है। एक परसेंट चांस होता है ओनली केस बिगड़ने का। ओके, तो जो प्रोसेस मैं बताती हूँ अगर उसके आधार पे या उस प्रोसेस से आप लेते हैं तो आपका केस बिगड़ने का चांस ही नहीं होता है। ओके, अब हम देखते हैं कि अगर आपने किट खाई, ठीक है, सेकेंड डे आपने दो टैबलेट खाई और चार से पाँच घंटे के अंदर अंदर अगर आपको ब्लीडिंग शुरू हो गई, फिर ब्लीडिंग शुरू हो गई, फिर बंद हो गई, फिर शुरू हो गई, फिर बंद हो गई, तो इसी कंडीशन में कम से कम एक हफ्ते तो आपको वेट करना ही है, ठीक है। एक हफ्ते वेट करने के बाद में भी अगर आपकी ब्लीडिंग की कंडीशन वही होती है, ब्लीडिंग स्टॉप हो जाती, तो फिर आपको और कोई सी टैबलेट नहीं लेना है, अपने नज़दीकी डॉक्टर को दिखाना है, सोनोग्राफी करवाना है और फिर हमें पता चलेगा कि आपकी प्रेगनेंसी रिमूव हुई या कुछ क्लॉट्स यानी कि टुकड़े या टिश्यूज अंदर बचे हैं, और बचे हैं तो कितने बचे हैं। और अगर आप नहीं जा पा रहे और अगर आप हमारी ऑनलाइन अपॉइंटमेंट बुक करना चाहते हैं तो प्रोसेस मैं बता ही चुकी हूँ कि किस टाइप से आप कर सकते हैं। बट सभी पेशेंट को मैं यही कहना चाहूँगी कि अगर एक किट से आपका पीरियड नहीं आया तो आपको खुद की मर्जी से सेकेंड किट लेकर के नहीं खाना है। और अगर आपकी ब्लीडिंग धीरे धीरे करके हो रही तो आपको कम से कम वन वीक का वेट करना चाहिए। कई बार ब्लीडिंग तीन दिन चार दिन के बाद भी तेज हो जाती है और सभी मटेरियल या हमारी प्रेगनेंसी रिमूव हो जाती है। और अगर आपने किट खाई है और अगर आपको एक बूंद भी ब्लीडिंग नहीं हुई तब ऐसी कंडीशन में कम से कम दस दिन तो आपको वेट करना ही है। फिर उसके बाद में जो आपके डॉक्टर बोले वो नेक्स्ट स्टेप आप ले सकते हैं। ये वीडियो देखते टाइम अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो कमेंट्स करके आप मुझसे पूछ सकते हैं। मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।